हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज हम home science TGT PGT LT grade में ह्यूमन फिजियोलॉजी में सेल यानी कि कोशिका को डिस्कस करने वाले हैं और उसमें हम देखेंगे कि कोशिका की संरचना कैसे होती है और उसके एक एक कोशिकांग को डिटेल में हम देखेंगे। जैसे कि स्क्रीन पे आप सबको दिख रहा होगा, आज का जो हमारा टॉपिक है कोशिका यानी कि सेल। सेल का हो, क्या होता है? यह जीवन की मौलिक इकाई होती है। जीवन की मौलिक इकाई या इसको कह सकते हैं कि जीवन की जो आधारभूत इकाई होती है, जो बेसिक यूनिट होती है, वो क्या होती है? वह कोशिका होती है। जैसे कि एक घर बनता है, एक मकान बनता है, तो उसमें सबसे छोटा जो उसका मटेरियल होता है, कह सकते हैं कि ईंट, एक ईंट से कई दीवार खड़ी होती है, फिर दीवार से कमरा बनता है। तो उसी प्रकार से जो हमारी बॉडी है, जो शरीर है या किसी भी जीव का जो शरीर है, वह किससे बना होता है? कोशिकाओं का बना होता है। ठीक है। और कोशिकाएं क्या हैं? सबसे छोटी, अगर किसी, अगर बॉडी को सबसे छोटे से छोटे पार्ट में तोड़ा जाए या काटा जाए तो सबसे छोटा क्या पार्ट मिलेगा? कोशिका मिलेगी। ठीक है, तो उसी कोशिका के बारे में आज हम डिटेल में थोड़ा सा देखेंगे। तो आइए देखते हैं कोशिका, इसको क्या बोलते हैं? Cell is a functional functional and structural unit of life. मतलब जो कोशिका होती है वह जीवन की क्रियात्मक एवं संरचनात्मक इकाई होती है, या कह सकते हैं cell is a basic unit of life. और कोशिका की उत्पत्ति लैटिन भाषा के सेलुला शब्द से हुई है, जिसका अर्थ है छोटा कमरा। मतलब जो लैटिन भाषा का सेलुला शब्द है उससे सेल शब्द की उत्पत्ति हुई है और जिसका अर्थ होता है छोटा कमरा। और कोशिका विज्ञान को क्या कहते हैं? साइटोलॉजी कहते हैं। कोशिका विज्ञान को हम साइटोलॉजी कहते हैं। और इसी को अगर हम दो शब्दों में तोड़ें तो एक हो जाएगा साइटो और दूसरा हो जाएगा लॉजी। साइटो का मतलब होता है सेल और लॉजी का मतलब होता है अध्ययन। तो इसको हम इस तरह से कह सकते हैं कि सेल को, सेल के अध्ययन को हम साइटोलॉजी कहते हैं। ठीक है, इतना तो आप लोगों को के समझ में आ गया होगा। कुछ फैक्ट्स हैं जो हम सबको याद करना है, उसको मैंने एक जगह पॉइंट आउट किया है, इसको देखते हैं। सबसे पहले कि मृत कोशिका की खोज किसने की? मृत कोशिका आए या फिर आए कि कोशिका की खोज सर्वप्रथम किसने की, तो नाम आएगा रॉबर्ट हुक का। और इन्होंने कब किया था? 1665 में।
और 1665 में इन्होंने किसमें खोजा था? तो इन्होंने कार्क सेल में खोजा था। रॉबर्ट हुक ने जो कोशिका की खोज की थी वह कार्क में किया था। कार्क क्या है? यह पेड़ का छिलका है, ठीक है, वृक्ष की जो छाल होती है यही कह सकते हैं। तो कोशिका की खोज रॉबर्ट हुक ने किया और ये जो रॉबर्ट हुक खोजे थे वह कैसी कोशिका थी? वह मृत कोशिका थी। उसके बाद बात आती है फिर जीवित कोशिका की खोज किसने की, यानी लाइव सेल की खोज किसने की? तो लाइव सेल की खोज एंटोनियो वान लीवेनहॉक ने किया था, ठीक है। उसके बाद आता है कोशिका सिद्धांत किसने दिया? तो कोशिका सिद्धांत स्लाइडेन एवं स्वान ने दिया था। कोशिका सिद्धांत में क्या है कि मतलब जो हमारा शरीर है या किसी जीव का जो शरीर है वह कोशिका से ही बना है, यही कोशिका सिद्धांत होता है। तो यह किसने बताया था? स्लाइडेन एवं स्वान ने। और मानव में सबसे छोटी युग्मक कोशिका कौन सी होती है? तो शुक्राणु, जो मेल का स्पर्म होता है वह मानव की सबसे छोटी गैमीट सेल होती है। और अगर सबसे बड़ी गैमीट सेल की बात करें या मानव की सबसे बड़ी युग्मक कोशिका की बात करें तो वह होता है अंडाणु, जिसको हम इंग्लिश में ओवम कहते हैं, ठीक है। उसके बाद अगला है विभाजन रहित कोशिका, मतलब मानव शरीर में ऐसी कोशिका जहां विभाजन नहीं होता, मतलब अगर वह क्षतिग्रस्त हो जाए, वहां चोट लग जाए कुछ भी, तो उनमें डिवीजन नहीं होगा या नई कोशिकाओं का निर्माण नहीं हो सकता है। तो ऐसी कौन सी सेल है? तो वह है न्यूरॉन, जो हमारे मस्तिष्क की कोशिकाएं पाई जाती हैं उनको हम न्यूरॉन बोलते हैं। तो मस्तिष्क की जो कोशिकाएं होती हैं उनमें विभाजन नहीं होता है, ठीक है। अगर उसमें कुछ हो गया, चोट लग गया, तो फिर वह इंसान तुरंत खत्म हो जाएगा, क्योंकि वो कोशिकाएं दोबारा नहीं बनती हैं। तो अगर पूछा जाए विभाजन रहित कोशिका, मतलब जिसमें सबसे नहीं ना के बराबर विभाजन होता है, तो वह न्यूरॉन मतलब मस्तिष्क की कोशिकाएं हैं। और सबसे ज्यादा विभाजनशील कोशिकाएं, मतलब जिसमें सबसे तेजी से विभाजन होता है या नई कोशिकाएं बनती हैं, तो वो है यकृत यानी लीवर। लीवर में अगर कोई इन्फेक्शन हो गया या चोट लग गई या कुछ भी हो गया तो उसकी कोशिकाएं बहुत जल्दी रिकवर करती हैं, बहुत जल्दी विभाजित होकर बन जाएंगी, ठीक है। अगला हम देखते हैं सबसे छोटी कोशिका। अगर पूछा जाए कि विश्व में सबसे छोटी कोशिका, तो वो हो जाएगी जीवाणु कोशिका, मतलब बैक्टीरिया की कोशिका, और उस बैक्टीरिया का नाम है माइकोप्लाज्मा गैलिसेप्टम, ठीक है। माइकोप्लाज्मा गैलिसेप्टम एक बैक्टीरिया का नाम है जो सबसे छोटी कोशिका है।
उसके बाद अगर बात करें कि सबसे बड़ी कोशिका की, तो सबसे बड़ी कोशिका है शुतुरमुर्ग का अंडा। हम जो शुतुरमुर्ग का अंडा देखते हैं वो इतना बड़ा होता है तो हम सोचते हैं कि उसमें कई कोशिकाएं, उसमें कई कोशिकाएं नहीं, वो पूरा अंडा ही सिर्फ एक कोशिका का होता है। ठीक है, तो अगर जब भी पूछा जाए कि सबसे बड़ी कौन सी कोशिका है तो हो जाएगा शुतुरमुर्ग का अंडा। अगला देखते हैं मनुष्य में सबसे लंबी कोशिका। अगर लंबी कोशिका की बात आए तो हो जाएगी तंत्रिका कोशिका, नर्व सेल जो होती है हमारे बॉडी में, तो वो सबसे लंबी कोशिका है। अब आगे हम देखते हैं जीव द्रव्य के बारे में देखते हैं, जिसको बोलते हैं इंग्लिश में प्रोटोप्लाज्म। जीव द्रव्य क्या होता है? तो जो कोशिका के अंदर और केंद्रक के अंदर, दोनों के अंदर जो तरल द्रव भरा होता है, जो लिक्विड होता है, उसी को हम जीव द्रव्य बोलते हैं, उसी को प्रोटोप्लाज्म बोलते हैं, जिसके अंदर जो भी कोशिकांग होते हैं वो सब जीवित रहते हैं। ठीक है, और जीव द्रव्य की खोज किसने की थी? तो डुजार्डिन ने जीव द्रव्य की खोज की थी। और जीव द्रव्य को और क्या कहते हैं? तो जीवों में होने वाली जैविक क्रियाएं कोशिका में उपस्थित जीव द्रव्य के द्वारा संचालित होती हैं, इसी के कारण जीव द्रव्य को जीवन का भौतिक आधार कहते हैं। तो क्वेश्चन इस प्रकार से भी पूछा जा सकता है कि जीवन का भौतिक आधार किसे कहते हैं? तो जीवन का भौतिक आधार कहते हैं किसको? जीव द्रव्य या प्रोटोप्लाज्म को। या इस तरह से आ जाए कि जीव द्रव्य क्या होता है, तो हम लिख सकते हैं जीव द्रव्य is equal to, जीव द्रव्य is equal to cytoplasm या कोशिका द्रव्य, कोशिका द्रव्य प्लस केंद्रक द्रव्य। ठीक है, इसको इंग्लिश में अगर बोलना होगा तो हम कह देंगे protoplasm is equal to cytoplasm plus nucleoplasm. ठीक है, तो जो जीव द्रव्य होता है वह कोशिका द्रव्य और केंद्र केंद्रक द्रव्य दोनों से मिलकर बनता है। ठीक है, अब आगे हम देखते हैं कोशिका सिद्धांत की जो स्लाइडेन एंड स्वान ने जो थ्योरी दी थी, तो उन्होंने क्या बताया था? उन्होंने कहा था कि सभी जीव कोशिकाओं के बने होते हैं। और दूसरी पॉइंट, नई कोशिका का निर्माण पूर्व स्थित कोशिकाओं के विभाजन से होता है। ठीक है, अगर नई कोशिका कोई बनती है तो वह जरूर पूर्व कोशिका से के विभाजन से ही बनी होगी। तीसरा पॉइंट है कि प्रत्येक कोशिका जीव द्रव्य तथा केंद्रक से बना होता है, मतलब कोई भी कोशिका है तो उसमें जरूर से जरूर जीव द्रव्य होगा और केंद्रक होगा। लेकिन एक कोशिका ऐसी है जिसके अंदर केंद्रक नहीं पाया जाता है, वह कौन सी कोशिका है? तो वह हमारे ब्लड की कोशिका है जिसको बोलते हैं आरबीसी।
लाल रक्त कणिकाएं। तो ये क्वेश्चन भी कई बार पूछा है कि कौन सी ऐसी कोशिका है जिसमें केंद्रक नहीं पाया जाता है, तो वो हो जाएगा आरबीसी या लाल रक्त कणिकाएं जिसमें केंद्रक नहीं पाया जाता है। बाकी सारी कोशिकाएं जो होती हैं उसमें केंद्रक पाया जाता है। और एक कोशिका स्वतंत्र रूप से जीवित रह सकती है। जैसे अभी हम शुतुरमुर्ग का अंडा देखें कि वह सिंगल कोशिका थी और वह जीवित थी, तो ऐसे एक कोशिका का अपना मतलब जीवित रह सकती है। ठीक है, तो ये हो गया कोशिका का सिद्धांत। अब आगे हम देखते हैं कोशिका के प्रकार। तो कोशिका के प्रकार दो टाइप से होंगे, एक होगा विकास के आधार पर कोशिका का प्रकार, तो एक होगा संरचना के आधार पर। तो सबसे पहले हम देखते हैं डेवलपमेंट के आधार पर, यानी कि विकास के आधार पर कोशिका के प्रकार। तो विकास के आधार पर कोशिका के दो प्रकार हैं, पहला है प्रोकैरियोटिक सेल और दूसरा है यूकैरियोटिक सेल। प्रोकैरियोटिक सेल में क्या होता है, यह कोशिकाएं अल्प विकसित होती हैं, मतलब पूरी तरह से यह कोशिकाएं विकसित नहीं होती हैं। इनमें केंद्रक कला तथा पूर्ण रूप से विकसित कोशिकांग नहीं होते हैं। जीवाणु तथा नीले हरे शैवाल में इस प्रकार की कोशिकाएं पाई जाती हैं। अगर क्वेश्चन आ जाए कि प्रोकैरियोटिक कोशिकाएं किसमें पाई जाती हैं, तो एग्जाम्पल में आ जाएगा bacteria and blue green algae. ठीक है, तो प्रोकैरियोटिक सेल का एग्जाम्पल हो गया बैक्टीरिया, ब्लू ग्रीन एल्गी। और इसमें क्या होता है कि जो भी कोशिकांग होते हैं उनका विकास अच्छे से नहीं होता है और पूर्ण विकसित केंद्रक भी नहीं होता है। ठीक है, मतलब शुरुआत इनिशियल स्टेज में सेल की संरचना होती है। आगे देखते हैं यूकैरियोटिक सेल की बात करते हैं। तो यूकैरियोटिक सेल, इसमें पूर्ण विकसित केंद्रक कला एवं कोशिकांग होते हैं, नीले हरे शैवाल को छोड़कर, नीले हरे शैवाल को छोड़कर शेष सभी शैवाल पौधों एवं जंतुओं में यूकैरियोटिक कोशिकाएं पाई जाती हैं। और यह कोशिकाएं यानी कि यूकैरियोटिक कोशिकाएं पूर्ण रूप से विकसित होती हैं। इसमें सारे कोशिकांग पाए जाते हैं और ये कोशिकाएं पौधों में पाई जाती है, जंतुओं में, जितने भी हम लिविंग देखते हैं ब्लू ग्रीन एल्गी को छोड़ के सब में यूकैरियोटिक कोशिकाएं ही पाई जाती हैं। अब हम देखते हैं संरचना के आधार पर कोशिका के प्रकार। ठीक है, तो ये संरचना के आधार पर जो कोशिका के प्रकार हैं, ये यूकैरियोटिक कोशिका का विभाजन किया गया है। तो इसमें देखेंगे संरचना के आधार पर तो दो प्रकार की हो जाएगी, एक प्लांट सेल और दूसरा एनिमल सेल मतलब जंतु कोशिका। इसी दोनों को हमें डिटेल में देखना है। तो जैसे कि स्क्रीन पर आप सबको चित्र में दिख रहा है, एक पादप कोशिका है। थोड़ा सा रफली इसको अभी देख लीजिएगा, फिर इसके एक एक अंग को हम डिटेल्स में लिखे हैं, लेकिन पहले इसको देख लीजिए, इसका चित्र संरचना कैसे होता है, कहाँ क्या पाया जाता है। तो सबसे पहले तो ये प्लांट सेल के ऊपर जो सबसे बाहर की ओर आउटर मोस्ट लेयर है, ये देखिए, इसको हम बोलते हैं कोशिका भित्ति। क्या बोलते हैं इसको? हम बोलते हैं कोशिका भित्ति। और कोशिका भित्ति जो होती है यह जंतु कोशिका में अनुपस्थित रहती है। कोशिका भित्ति जो है यह जंतु कोशिका में नहीं पाई जाती। देखिए यहाँ लिखा है, सबसे बाहरी जो लेयर होती है उसको हम क्या कहते हैं? कोशिका भित्ति कहते हैं, और उसको इंग्लिश में हम कहते हैं सेल वॉल। ठीक है। और उसके बाद जो कोशिका भित्ति मतलब सेल वॉल के नीचे की जो लेयर होती है, ये देखिए सेल वॉल के नीचे की जो इनर मोस्ट लेयर होती है, इसको हम बोलते हैं प्लाज्मा मेम्ब्रेन। इसको क्या बोलते हैं हम? इसको हम बोलते हैं प्लाज्मा मेम्ब्रेन, या इसको हम बोलेंगे प्लाज्मा झिल्ली। ठीक है। और प्लाज्मा के झिल्ली के अंदर पूरे सेल के अंदर एक तरल द्रव्य भरा होता है, एक लिक्विड भरा होता है, जिसमें सारे कोशिकांग तैरते हुए रहते हैं। और उस लिक्विड को हम क्या बोलते हैं? उस लिक्विड को हम बोलते हैं कोशिका द्रव्य। ये देखिए, ये जो लिक्विड भरा रहता है जिसमें सारे कोशिकांग तैरते रहते हैं, उसको हम क्या बोलते हैं? कोशिका द्रव्य, और इसको इंग्लिश में बोलते हैं साइटोप्लाज्म। ठीक है। और जैसे लिक्विड पूरा सेल के अंदर भरा हुआ है, ऐसे ये केंद्रक है। इसके बीच में क्या है? इसके बीच में यह जो संरचना है यह है केंद्रक की। केंद्रक को हम न्यूक्लियस बोलते हैं, और न्यूक्लियस के अंदर भी ऐसा ही द्रव या लिक्विड रहता है। तो केंद्रक के अंदर जो लिक्विड रहता है उसको हम बोलते हैं न्यूक्लियोप्लाज्म। क्या बोलते हैं उसको? हम बोलते हैं केंद्रक द्रव्य, या हम बोलेंगे उसको न्यूक्लियोप्लाज्म। ठीक है। अब यही जो न्यूक्लियोप्लाज्म है और जो साइटोप्लाज्म है, यही दोनों मिलकर क्या बनाते हैं? प्रोटोप्लाज्म या जीव द्रव्य बनाते हैं। इसके बाद एक सबसे बड़ी संरचना आपको इस सेल में दिख रही है, ये देखिए, ये खाली जगह एक दिख रही है बड़ी सी संरचना, इसको हम बोलते हैं रिक्तिका, इसको हम बोलते हैं वैक्यूल्स या रिक्तिका।
इसको हम हिंदी में रिक्तिका बोलते हैं और इंग्लिश में इसको वैक्यूल्स बोलते हैं, ठीक है। और इसके अलावा और जो संरचना है, ये देखिए यहाँ पर एक संरचना है जिसको हम बोलेंगे हरित लवक, क्योंकि ये पौधों की सेल है तो पौधे का जो ग्रीन कलर होता है वह हरित लवक या इसको बोलेंगे क्लोरोप्लास्ट, क्लोरोप्लास्ट के कारण ही होता है। इसके बाद इसमें और संरचना है, ये देखिए माइटोकॉन्ड्रिया की संरचना है जिसको हम सेल का पावर हाउस बोलते हैं यहाँ पे, तो इसको हम बोलेंगे
मैम ये चाबी ले लीजिए बोला
यहाँ पे ये राइबोसोम है, सॉरी ये हरित लवक है या क्लोरोप्लास्ट। जैसे यहाँ पे हरित लवक, ये क्लोरोप्लास्ट, ये इसको कट करके इसकी संरचना, अंदर की संरचना दिखाई गई है। बाकी इसमें और संरचना होते हैं, जैसे यहाँ पे हम देख लेते हैं ये सब माइटोकॉन्ड्रिया हैं। इस जैसी संरचना को, माइटोकॉन्ड्रिया को ही हम पावर हाउस कहते हैं, सेल का पावर हाउस कहते हैं माइटोकॉन्ड्रिया को। इसके बाद ये देखिए सेल से जो चिपका हुआ ये स्ट्रक्चर है ऐसे जाली की नुमा, इसको हम एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम कहते हैं या कहते हैं अंतर्द्रव्यी जालिका। और ये जो इससे सेल से जो लगा हुआ यह संरचना है इस तरीके से देखिए आपको दिख रहा होगा, इसको हम बोलेंगे जिसके ऊपर ऐसे राइबोसोम दानेदार ऐसे संरचना की तरह चिपका हुआ है, इसको हम बोलेंगे खुरदुरी अंतर्द्रव्यी जालिका या रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, ठीक है। और जो इसी से छूट के थोड़ा बिखर गए हैं, जिनके ऊपर राइबोसोम नहीं चिपके हुए होते हैं, उनको हम चिकनी अंतर्द्रव्यी जालिका या चिकनी अंतर्द्रव्यी जालिका कहते हैं, ठीक है। तो ये दोनों आपके समझ में आ गया होगा। इसके बाद इसमें कुछ राइबोसोम भी होते हैं, ये देखिए ऐसे बिखरी अवस्था में कुछ तो इससे चिपके हुए होते हैं, कुछ बिखरी अवस्था में होते हैं। और जो हमारा केंद्रक होता है उसके बीच में एक सेंटर भाग होता है जिसको हम बोलते हैं केंद्रिका, ठीक है। तो ये सारे पार्ट हो गए। अब चलते हैं हम एक एक पार्ट को डिस्कस करते हैं। इतना तो डायग्राम आपके दिमाग में थोड़ा सा सेट हो गया होगा, ठीक है। अब हम आगे देखते हैं, एक बार जंतु कोशिका देख लेते हैं कि जंतु कोशिका में क्या है। तो दो तीन चीजें ऐसी होती हैं जो पादप कोशिका में होती हैं लेकिन जंतु कोशिका में नहीं होती हैं। तो सबसे पहले तो इसके ऊपर जैसे जो हम प्लांट सेल देखे थे उसके ऊपर डबल लेयर थी, ठीक है। एक क्या था, एक प्लाज्मा मेम्ब्रेन था और एक सेल वॉल था। तो इसके ऊपर ये सेल वॉल जो है नहीं पाया जाता है। ये सेल वॉल जो जंतु कोशिका होती है उसके ऊपर सेल वॉल नहीं पाया जाता है। तो सेल वॉल या जिसको हम कहेंगे कोशिका भित्ति, ये नहीं पाया जाता है, ठीक है। और क्या नहीं पाया जाता? हरित लवक नहीं पाया जाता है। हरित लवक या क्लोरोप्लास्ट यह नहीं पाया जाता है, ठीक है, जंतु सेल में। और इसमें जो सबसे आउटर मोस्ट लेयर रहती है, जैसे जन पादप कोशिका में आउटर मोस्ट जो लेयर होती है वह सेल वॉल होती है, लेकिन इसमें सेल वॉल नहीं होती है। तो जंतु कोशिका की जो आउटर मोस्ट लेयर होती है वह प्लाज्मा मेम्ब्रेन होती है, जिसको हम बोलते हैं कोशिका झिल्ली, कोशिका झिल्ली बोलते हैं हिंदी में। और इसके बाद इसके अंदर भी उसी तरह से द्रव भरा रहता है, जिसको हम कोशिका द्रव बोलेंगे या साइटोप्लाज्म बोलते हैं। ये देखिए, जिसको हम साइटोप्लाज्म या कोशिका द्रव्य बोलते हैं। इसके बाद और संरचना है जो वैक्यूल्स होता है, उसमें हम देखे थे तो खूब बड़ा सा वैक्यूल्स था, और उसके वैक्यूल्स माने रिक्तिका के बड़ा होने के कारण उसका केंद्रक बीच में नहीं था, साइड में था। लेकिन इसमें क्या होता है, इसमें जो रिक्तिका होती है या वैक्यूल्स होता है वह छोटा होता है, ठीक है। तो इसका रिक्तिका छोटे होने के कारण इसका केंद्रक जो है वह सेंटर में होता है। और उसके बाद इसके केंद्रक के अंदर भी केंद्रिका होती है और इसमें ऐसे धागे जैसी संरचना जिसको हम क्रोमेटिन धागे बोलते हैं। और इसके ऊपर ये देखिए जो लगी हुई संरचना है ये एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है, ठीक है, या अंतरप्रद्रव्यी जालिका। और जिसके ऊपर ये दाने जैसी संरचना चिपकी हुई है, ये राइबोसोम चिपके हुए हैं, इसको हम बोलेंगे रफ या खुरदुरी एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। और जिनके ऊपर नहीं लगे हुए हैं, जैसे यहाँ के एरिया देखिए, ये भी एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम ही है, तो इसके ऊपर नहीं चिपके हुए हैं राइबोसोम, तो इसको हम बोलेंगे चिकनी अंतःप्रद्रव्यी जालिका या स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, ठीक है। इसके अलावा ये देखिए ये माइटोकॉन्ड्रिया है, ये सब माइटोकॉन्ड्रिया है जिसको हम बोलते हैं सेल का पावर हाउस, ये दोनों में है। और इसके बाद ये संरचना देखिए सेंट्रोसोम है इसके अंदर, और यहाँ पे गाल्जी ऑपरेटस, गाल्जी बॉडी है। और इसके अलावा जो है और बाकी ये राइबोसोम, कुछ राइबोसोम एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के ऊपर चिपके हुए होते हैं, कुछ बिखरी अवस्था में होते हैं इस तरीके से। तो इतनी सारी संरचना आप लोगों के समझ में आ गई होगी। अब हम एक एक संरचना को डिटेल में देखते हैं। तो कोशिकांग की बात करें तो सबसे पहले आती है कोशिका भित्ति की बात, ठीक है। कोशिका भित्ति जिसको हम बोलते हैं सेल वॉल। तो सेल वॉल क्या होता है? यह पादप कोशिका में पाया जाता है, जंतु कोशिका में नहीं, ये चीज याद रखिएगा। तो कोशिका भित्ति सेलुलोज की बनी होती है, किसकी बनी होती है?
सेलुलोज की बनी होती है। कोशिका को आकृति एवं आकार प्रदान करने में सहायक होती है। जो कोशिका को आकार और आकृति प्रदान करने का कार्य होता है वह सेल वॉल करती है, और जो जंतुओं में अनुपस्थित होती है, मतलब सेल वॉल जंतु कोशिकाओं में नहीं पाई जाती है। यह जीवित पदार्थ के रूप में होती है। बैक्टीरिया की सेल वॉल पेप्टिडोग्लाइकॉन की बनी होती है। ठीक है, ये एग्जाम में पूछा जा सकता है कि बैक्टीरिया की जो सेल वॉल होती है वह किसकी बनी होती है, तो पेप्टिडोग्लाइकॉन की। और अगर पूछा जाए पादप कोशिका की सेल वॉल किसकी बनी होती है, तो वह सेलुलोज की बनी होती है। अब आगे हम देखते हैं इसके नीचे की जो लेयर होती है वह होती है कोशिका कला, या जिसको हम बोलते हैं कोशिका झिल्ली, और इंग्लिश में उसको बोलते हैं सेल मेम्ब्रेन। यह कोशिका भित्ति के अंदर होती है। जंतु तथा पादप दोनों कोशिकाओं में पाई जाती है। कोशिका झिल्ली जो है यह जंतु कोशिका और पादप कोशिका दोनों में पाई जाती है। इसका निर्माण प्रोटीन वसा के द्वारा होता है। यह अर्धपारगम्य होती है। अर्धपारगम्य का मतलब क्या है कि अर्धपारगम्य झिल्ली वह झिल्ली होती है कि जिसमें क्या होता है कि कुछ पदार्थ जिसको वह चाहे तो बाहर आने दे सेल के और चाहे तो सेल से अंदर आने दे, यह इस पर डिपेंड करता है। तो जो हमारी प्लाज्मा मेम्ब्रेन होती है या सेल मेम्ब्रेन होती है, यह क्या करती है कि जो बेकार के पदार्थ रहते हैं, जो सेल के लिए नुकसानदायक रहते हैं, उसको अंदर आने से यह रोकती है, लेकिन कुछ तरल द्रव्य जो आवश्यक होते हैं उसको यह अंदर जाने देती है। तो उसी को हम बोलते हैं अर्धपारगम्य झिल्ली। ठीक है, तो ये जो प्लाज्मा झिल्ली या सेल मेम्ब्रेन होती है ये क्या होता है, यह अर्धपारगम्य होती है, लेकिन कोशिका भित्ति यह अर्धपारगम्य नहीं होती है। अगला हम देखते हैं कोशिका द्रव्य। कोशिका द्रव्य या साइटोप्लाज्म। तो प्लाज्मा झिल्ली तथा केंद्रक के बीच में, प्लाज्मा झिल्ली तथा केंद्रक, जैसे मान लीजिए ये हमारी सेल है और ये केंद्रक है, तो ये केंद्रक कला, केंद्रक झिल्ली और सेल वॉल, इन दोनों के बीच में यहाँ पे जो लिक्विड भरा होता है, जो द्रव भरा होता है जिसमें कोशिकांग तैरते रहते हैं, इसको क्या बोलते हैं हम, इसको ही कोशिका द्रव्य बोलते हैं। और जिसमें विभिन्न प्रकार के कोशिकांग उपस्थित होते हैं। तो I hope कि कोशिका द्रव्य आप सबके समझ में आ गया होगा। कोशिका द्रव्य में ये न्यूक्लियस के अंदर का जो तरल द्रव्य वो काउंट नहीं होता है। आगे हम देखते हैं लवक की बात करते हैं, जिसको हम बोलते हैं इंग्लिश में प्लास्टिड। तो लवक की खोज किसने की? लवक की खोज अर्नेस्ट हेकल ने की है। यह पौधों की कोशिकाओं में पाए जाते हैं। रंगों के आधार पर तीन प्रकार के होते हैं। इसे कोशिका का रसोई घर भी कहते हैं। तो अगर क्वेश्चन ऐसा आ जाए एग्जाम में कि कोशिका का रसोई घर या कोशिका का किचन किसे कहते हैं, तो लवक को कहते हैं, ठीक है। और यह जो लवक होता है यह जंतु कोशिका में नहीं पाया जाता है। अब इसके टाइप देखते हैं, तो एक होता है हरित लवक, जिसको हम बोलते हैं इंग्लिश में क्लोरोप्लास्ट। इनमें हरे रंग का पदार्थ पर्णहरिम पाया जाता है। पर्णहरिम को क्या कहते हैं? पर्णहरिम को ही हम क्लोरोफिल कहते हैं। क्या कहते हैं? क्लोरोफिल। पर्णहरिम को ही हम क्लोरोफिल कहते हैं। तो यह हरित लवक में क्लोरोफिल पाया जाता है। इसी के फलस्वरूप पत्तियों तथा पौधों का रंग हरा दिखाई देता है और इसी लवक के द्वारा ही पौधों में प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती है। तो ऐसे हो सकता है कि पूछ सकता है क्वेश्चन कि प्रकाश संश्लेषण की क्रिया कहाँ होती है, तो वह हरित लवक में होती है, ठीक है। अब अगला हम देखते हैं वर्णी लवक। वर्णी लवक या इसको हम बोलते हैं क्रोमोप्लास्ट। इसमें क्या होता है कि यह रंगीन होते हैं, इनके कारण पुष्पों का रंग आकर्षित करता है। मतलब जो आकर्षित करने वाले पुष्प, कलरफुल पुष्प होते हैं, जिनको देखकर कीट आकर्षित होते हैं, वह क्या होता है, वह क्रोमोप्लास्ट के कारण ही होता है और जिससे कीट परागण आसानी से होता है। परागण यहाँ रहेगा, जिससे कीट परागण आसानी से होता है। परागण क्या होता है कि जब कीट एक पुष्प से दूसरी पुष्प की ओर जाते हैं तो उनके पैरों में उसके जो एंथर होते हैं या उसके जो परागकण होते हैं वह चिपक के एक पुष्प से दूसरे पुष्प पर चले जाते हैं, जिससे उनके पुष्पों में परागण की क्रिया होती है, ठीक है। तो ये होता है कि यह पुष्पों के जो आकर्षक गुण है उनका इसी के कारण होता है और जिन्हीं इन्हीं के फलस्वरूप अनेक पौधों की जड़ एवं आम के वृक्ष की नई पत्तियां लाल रंग की होती हैं। तो जो आम के वृक्ष में जो नई कोपल निकलती है, नई पत्तियां, वो क्रोमोप्लास्ट के कारण ही रेड कलर की दिखाई देती हैं। आगे देखते हैं तीसरा इसका जो है वो है अवर्णी लवक। अवर्णी का मतलब जिसमें कोई कलर ना हो, या उसको बोलेंगे ल्यूकोप्लास्ट, ठीक है। तो सूर्य के प्रकाश से वंचित रहने वाले पौधों के संग्रहित संग्रहित भागों में ये अवर्णी लवक पाए जाते हैं। यह भूमिगत स्तंभों मूल्यों में पाए जाते हैं, ठीक है। तो जो भूमिगत तने वगैरह रहते हैं, जैसे आलू या उसके अंदर भूमिगत अंदर जैसे मूली, ये सब कुछ ऐसी सब्जियां होती हैं जो जड़ होते हैं, तो उनमें क्या होता है, वहां तक सूर्य का प्रकाश नहीं पहुंच पाता है और वह कैसे होते हैं, वह बिना कलर के होते हैं, ठीक है। तो उनमें कौन सा पाया जाता है, ल्यूकोप्लास्ट पाया जाता है।
अब अगला हम देखते हैं कुछ फैक्ट्स और हैं, जैसे जेंथोफिल। जेंथोफिल के कारण क्या होता है? तो जेंथोफिल के कारण पीला रंग होता है, ठीक है। जैसे जो फ्रूट्स वगैरह, कुछ फल ऐसे होते हैं, संतरा वगैरह, जैसे जिसमें किसके कारण उसका रंग पीला होता है, तो जेंथोफिल के कारण उसका कलर क्या होता है, पीले रंग का होता है। और कैरोटीन, तो कैरोटीन के कारण नारंगी लाल रंग होता है। जैसे गाजर वगैरह में नारंगी लाल रंग जो होता है उसका जिम्मेदार कौन होता है, कैरोटीन होता है। इसके बाद एंथोसाइनिन, एंथोसाइनिन जो होता है वह बैगनी रंग के लिए जिम्मेदार होता है। जैसे बैगन वगैरह को देखेंगे तो उसमें बैगनी कलर किसके कारण होता है, एंथोसाइनिन के कारण होता है। और लाइकोपीन जो होता है यह टमाटर के कलर के लिए, जो लाल टमाटर रहता है उसके कलर के लिए जिम्मेदार कौन सा होता है, लाइकोपीन होता है। और कैरोटीनॉइड जो होता है यह लाल मिर्च के कलर के लिए जिम्मेदार, जो लाल मिर्च का कलर होता है वह किसके कारण होता है, कैरोटीनॉइड के। तो ये सारी पॉइंट्स आप याद रखना, ये सब एग्जाम में पूछे गए हैं। अब अगला पार्ट हम देखते हैं कि अगला कोशिकांग हमारा है सेंट्रोसोम। सेंट्रोसोम इसकी खोज डी ड्यूबे नामक वैज्ञानिक ने किया है और उन्नीस सौ अट्ठावन में किया है। तो कोशिका विभाजन का कार्य करता है, ये जो सेंट्रोसोम होता है यह कोशिका विभाजन का कार्य करता है। सूत्री विभाजन के समय यह सेंट्रियोल्स दो भागों में विभक्त होकर दोनों ध्रुवों पर चले जाते हैं। जैसे मान लीजिए ये हमारी कोशिका है, कोशिका में एक सेंट्रियोल है। अब क्या है, कोशिका विभाजन होने वाली है, तो कोशिका विभाजन होने वाली होगी तो यही सेंट्रियोल्स दोनों पोल पर चले आएंगे, दो भागों में डिवाइड होकर ये पोल पर चले आएंगे। फिर इसके बाद ये दो कोशिका अलग-अलग भागों में बढ़ जाएगी, ठीक है। तो ये ध्रुव का निर्माण करते हैं जो सेंट्रोसोम होते हैं। अगला हम देखते हैं माइटोकॉन्ड्रिया। तो माइटोकॉन्ड्रिया को हिंदी में हम बोलते हैं सूत्रकणिका। क्या बोलते हैं, सूत्रकणिका। तो इसकी खोज किसने किया, इसकी खोज अल्टमान ने उन्नीस सौ में किया है। और माइटोकॉन्ड्रिया के भीतर ऑक्सीजन के द्वारा ग्लूकोज के अणु का ऑक्सीकरण होता है, जिसके फलस्वरूप अत्यधिक ऊर्जा उत्पन्न होती है, जो जैविक क्रियाओं को पूर्ण करने के कार्य में प्रयुक्त होती है। इसी कारण से माइटोकॉन्ड्रिया को कोशिका का बिजली घर या power, power house of cell कहते हैं, ठीक है। तो कभी-कभी ये भी क्वेश्चन पूछा गया कि किस कोशिकांग को कोशिका का पावर हाउस या बिजली घर कहते हैं, तो माइटोकॉन्ड्रिया को कहते हैं, ठीक है। अब अगला हम देखते हैं रिक्तिका।
रिक्तिका जिसको इंग्लिश में बोलते हैं वैक्यूल्स। तो कोशिका के अंदर एक खाली जगह होता है, खाली स्थान। अभी प्लांट सेल में हम लोग देखे थे, खूब बड़ा सा खाली जगह था, उसी की बात हो रही है। तो कोशिका के अंदर एक खाली स्थान होता है जिसे रिक्तिका कहते हैं। यह पानी, मिनरल, ग्लूकोज, रिजर्व फूड को संग्रहित करती है। यह पादप कोशिका में बड़ी साइज की होती है और एनिमल जो जंतु सेल होते हैं उनमें छोटी साइज की होती है और इसको पॉकेट ऑफ सेल भी कहते हैं। क्या कहते हैं? Pocket of cell. किसको? रिक्तिका को। रिक्तिका को पॉकेट ऑफ सेल कहा जाता है। अब अगला हम देखते हैं राइबोसोम। राइबोसोम की अगर बात करें तो राइबोसोम के जो खोज करता है वो पैलेड हैं। यह संरचना में गोल आकार एवं आरएनए के बने होते हैं, इसी के कारण इन्हें राइबोन्यूक्लियोप्रोटीन कहते हैं। यह क्लोरोप्लास्ट, माइटोकॉन्ड्रिया एवं केंद्रक के जीवद्रव्य में दबे रहते हैं। यह एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम की सतह तथा कोशिका के कोशिका द्रव्य में स्थित होते हैं। कोशिका का सबसे छोटा कोशिकांग राइबोसोम होता है। अगर पूछा जाए कि कोशिका में सबसे छोटा कोशिकांग या कोशिका का पार्ट कौन सा है तो वह राइबोसोम है। और यह इकहरी झिल्ली के बने होते हैं, जैसे माइटोकॉन्ड्रिया और माइटोकॉन्ड्रिया और लवक वगैरह, इनके ऊपर जो होती है डबल लेयर होती है, लेकिन राइबोसोम के ऊपर एकहरी झिल्ली होती है, सिर्फ एक लेयर होती है। और प्रोटीन संश्लेषण का कार्य करते हैं, इसलिए इनको प्रोटीन की फैक्ट्री भी कहते हैं। तो क्वेश्चन इस तरह से बन सकता है कि प्रोटीन संश्लेषण का कार्य कौन करता है, तो वह राइबोसोम करता है। और प्रोटीन फैक्ट्री किसे कहते हैं, तो राइबोसोम को कहते हैं। ठीक है, अब नेक्स्ट हम देखेंगे एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, या इसको हम ईपीआर भी कहते हैं शॉर्ट में। तो जीवाणुओं में एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम नहीं होती है, जीवाणु मतलब बैक्टीरिया में, और एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम तथा राइबोसोम दोनों ही मिलकर प्रोटीन संश्लेषण का कार्य करते हैं। यह कोशिका के पुनर्निर्माण का कार्य भी करते हैं। यह दो प्रकार के होते हैं, एक होते हैं ग्रेन्यूलर, ग्रेन्यूलर, दूसरे एग्रेन्यूलर। ग्रेन्यूलर कौन से होते हैं? जिनके ऊपर राइबोसोम पाए जाते हैं उसको हम ग्रेन्यूलर बोलते हैं, और जिनके ऊपर राइबोसोम नहीं पाए जाते हैं या जिसको हम बोलते हैं स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, तो उसको हम बोलेंगे एग्रेन्यूलर। ठीक है, अब अगला देखते हैं हम गाल्जी बॉडी।
तो गोल्जी बॉडी जो है इसके जो खोज करता है वह कैमिलियो गोल्जी हैं, इन्हीं के नाम पे इसका नाम पड़ा है। इसको ट्रैफिक पुलिस भी कहते हैं। ट्रैफिक पुलिस क्या काम करता है कि जब देखता है रास्ता खाली है तो किधर किसको आना जाना है वह निर्धारित करता है। तो ऐसे जो गोल्जी बॉडी सेल में होता है वह भी कि कहाँ किस फूड की कमी है, किसको कहाँ आना जाना है, मतलब किस चीज की भरपाई करना है, सबको यह इंडिकेट करता है। तो इसीलिए इसको ट्रैफिक पुलिस कहा गया है। ठीक है, तो ट्रैफिक पुलिस अगर पूछा जाए तो वह गोल्जी बॉडी को कहते हैं। यह जीवाणु एवं नीली हरी शैवालों को छोड़कर सभी जीव की कोशिकाओं में पाए जाते हैं। गोल्जी बॉडी बिखरे हुए प्रोटीन को इकट्ठा करके बांधने का कार्य करता है। यह टीआरएनए, टीआरएनए मतलब ट्रांसफर आरएनए का सहयोग करता है। इसे कोशिका की मां, मदर ऑफ सेल भी कहा जाता है। तो ऐसे क्वेश्चन आ जाए कि मदर ऑफ सेल किसे कहा जाता है, तो गोल्जी बॉडी को कहा जाता है। अगला हम पार्ट देखते हैं वो है लाइसोसोम। लाइसोसोम, तो लाइसोसोम का कार्य क्या होता है? पदार्थों का पाचन करना होता है, या कह सकते हैं जो अवशिष्ट पदार्थ, जो भी काम लायक पदार्थ नहीं है उनको खाकर उसको डाइजेस्ट करने का काम करता है लाइसोसोम। और कोशिका में आंतरिक पाचन तथा कोशिकाओं का स्वांगीकरण करता है। जैसे कोई कोशिका का कोशिकांग या कोई कोशिका मृत होने वाली है या मरने वाली है तो वो कहाँ जाएगी, तो क्या करता है लाइसोम, लाइसोसोम उसको खा के खत्म कर देता है। तो इसीलिए इसको हम बोलते हैं आत्मघाती थैली। ठीक है, तो जो लाइसोसोम होता है, कभी-कभी क्या होता है कि यह कोशिकाओं को खाकर कभी-कभी ये होता है कि यह फट जाता है, इसके अंदर कुछ विषैले पदार्थ बन जाते हैं जिसके कारण लाइसोसोम फट जाता है। और जब लाइसोसोम फट जाता है तो लाइसोसोम के अंदर का पूरा पदार्थ पूरे कोशिका में फैल जाता है। जब पूरे कोशिका में फैल जाता है तो पूरी कोशिका को ही यह नष्ट कर देता है। तो इसी के कारण जब यह पूरी कोशिका को नष्ट कर देता है तो इसी के कारण हम लाइसोसोम को क्या कहते हैं, आत्मघाती थैली, ठीक है, या सुसाइडल बैग कहते हैं। ये पॉइंट जरूर याद रखिएगा। फिर अगला जो हमारा इंपॉर्टेंट पार्ट है वो है केंद्रक, जिसको हम न्यूक्लियस बोलते हैं। और केंद्रक की खोज 1831 में रॉबर्ट ब्राउन ने किया था। अगर कोशिका आ जाए तो कोशिका की खोज रॉबर्ट हुक ने और केंद्रक की खोज रॉबर्ट ब्राउन ने। थोड़ा सा नाम में डिफरेंट है तो ये आप लोग जरूर याद रखिएगा कि अगर कोशिका शब्द सिर्फ आ जाए तो रॉबर्ट हुक होंगे, लेकिन अगर केंद्रक की बात हो तो रॉबर्ट ब्राउन। एक कोशिका में एक केंद्रक होता है, किंतु कभी-कभी किसी कोशिका में दो या दो से अधिक केंद्रक भी पाए जाते हैं।
कई केंद्रक वाले कोशिकाओं को सीनोसाइट बोलते हैं, सीनोसाइट, और इसको कोशिका का मस्तिष्क भी कहते हैं। मतलब जो केंद्रक होता है वह पूरे कोशिका को रेगुलेट करने की वजह से कोशिका के केंद्रक को हम क्या कहेंगे, कोशिका का मस्तिष्क कहते हैं या कोशिका का ब्रेन कहते हैं। और अगला पॉइंट है, बिना केंद्रक वाली कोशिका को ई न्यूक्लियोसाइट कहते हैं। जिस ऐसी कोशिका जिसके अंदर केंद्रक नहीं, जैसे आरबीसी, तो उसको हम बोल सकते हैं ई न्यूक्लियोसाइट कोशिका है या सेल है। ठीक है, अब केंद्रक के भाग की अगर बात करें तो इसके चार भाग होते हैं मेनली, तो एक एक कर हम देखेंगे। पहला जैसे होता है केंद्रक कला। केंद्रक कला मतलब केंद्रक के चारों ओर की जो झिल्ली होती है, जैसे मान लीजिए ये पूरा सेल है, सेल के अंदर ये केंद्रक है और केंद्रक के अंदर ये केंद्रिका है, जो सबसे सेंटर में केंद्रक के अंदर का पार्ट होगा वो केंद्रिका हो जाएगा। तो ये केंद्रक के ऊपर की जो झिल्ली होती है इसी को हम कहते हैं केंद्रक कला, इसी को हम केंद्रक कला बोलेंगे। और इसी केंद्रक के अंदर जो द्रव्य भरा रहेगा उसी को हम क्या बोलते हैं, केंद्रक द्रव्य या न्यूक्लियोप्लाज्म बोलेंगे। और इसी केंद्रक के अंदर ऐसे धागे जैसी संरचना बिखरी हुई होती है जिसको हम बोलते हैं क्रोमेटिन धागे, जिसको हम क्रोमेटिन धागे बोलते हैं। और इसी केंद्रक के अंदर एक केंद्रक होता है जिसको हम केंद्रिका कहते हैं। क्या कहते हैं, केंद्रिका। तो यह केंद्रक के चार पार्ट हो गए। अब हम इसके एक एक पार्ट को देखते हैं। केंद्रक कला या न्यूक्लियर मेम्ब्रेन जिसको कहते हैं, यह वसा एवं प्रोटीन से निर्मित संरचना होती है जिसमें जगह जगह छेद होते हैं जो केंद्रक द्रव्य और कोशिका द्रव्य के बीच संपर्क स्थापित करने में सहयोग करते हैं। मतलब ये जो लिक्विड है, जो तरल द्रव्य है, एक तरल द्रव्य तो केंद्रक के अंदर है, एक केंद्रक के बाहर है। केंद्रक के बाहर को क्या कहते हैं, साइटोप्लाज्म कहते हैं, और केंद्रक के अंदर को न्यूक्लियोप्लाज्म। तो साइटोप्लाज्म और न्यूक्लियोप्लाज्म दोनों को अंदर बाहर करने का काम कौन करता है, तो यह केंद्रक कला या न्यूक्लियो जो न्यूक्लियो झिल्ली प्लाज्मा रहती है वो काम करती है। ठीक है, तो इतना आप समझ गए होंगे। अब आगे हम देखते हैं केंद्रक द्रव्य जिसको बोलते हैं न्यूक्लियोप्लाज्म। तो केंद्रक के अंदर पाए जाने वाले तरल को केंद्रक द्रव्य कहते हैं जो न्यूक्लियोप्रोटीन का बना होता है। अगला हम देखते हैं केंद्रिका जिसको हम बोलते हैं न्यूक्लियोलस। सामान्यतः एक केंद्रक में सामान्यतः एक केंद्रक में एक ही केंद्रिका पाई जाती है। क्या पाई जाती है? एक ही केंद्रिका पाई जाती है, किंतु कभी-कभी एक केंद्रक में दो या दो से अधिक केंद्रिका भी पाई जाती है। जैसे प्याज में अगर ये आ जाए एग्जाम में कि कौन सा ऐसा केंद्रक है या किसका ऐसा केंद्रक है जिसके अंदर कई केंद्रिका पाई जाती है? तो प्याज, प्याज का जो केंद्रक होता है उसके अंदर कई केंद्रिका पाई जाती है। बाकी केंद्रिका में प्रोटीन, आरएनए तथा डीएनए पाए जाते हैं। केंद्रिका जैविक क्रियाओं को संचालित करती है एवं कोशिका विभाजन में भाग लेती है। अब अगला देखते हैं क्रोमेटिन धागे, जिसको बोलेंगे इंग्लिश में क्रोमेटिन थ्रेड। तो सामान्य अवस्था में उलझे हुए धागों के रूप में केंद्रक में पड़े रहते हैं, किंतु कोशिका विभाजन के समय में एक दूसरे से पृथक होकर छोटे व सिकुड़कर एक विशेष आकार में परिवर्तित हो जाते हैं, जो गुणसूत्र या क्रोमोसोम कहलाते हैं। ठीक है, जब कोशिका विभाजन होने वाली होती है तो केंद्रक विभाजन भी होता है, तो यह क्रोमेटिन धागे गुणसूत्र के रूप में परिवर्तित हो जाते हैं। ठीक है, और इसके बाद एक पॉइंट और देख लेते हैं कि गुणसूत्र क्या होते हैं, जिसको हम बोलते हैं क्रोमोसोम। तो गुणसूत्र की खोज 1875 में स्ट्रॉसबर्ग ने किया था और इसका नामकरण जो है वाल्डेयर ने 1918 में दिया था। अब प्रत्येक जीवधारी किसी जाति, प्रत्येक जीवधारी किसी जाति की कोशिकाओं के प्रत्येक केंद्रकों में गुणसूत्रों की संख्या एवं रचना निश्चित होती है। जैसे एक जाति के जो जीव होते हैं, जैसे मानव जाति को ही अगर ले लिया जाए, या जो भी मतलब मानव जाति या कुत्तों की कोई जाति ले लिया जाए या पौधों की कोई जाति ले लिया जाए, तो एक जाति में सब में गुणसूत्रों की संरचना और गुणसूत्रों की संख्या समान होती है। ठीक है, और इसके बाद जो है गुणसूत्र हमेशा जोड़ी में, जितने भी जीव हम देखेंगे, जितने भी जीवधारी, उनमें जितने भी गुणसूत्र होंगे वो हमेशा जोड़ी यानी पेयर में रहते हैं। और मानव में कितने गुणसूत्र होते हैं? तो मानव में गुणसूत्रों की संख्या होती है तेईस जोड़ी। तेईस जोड़ी का मतलब छियालीस गुणसूत्र होते हैं। तो ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि मानव में कितने गुणसूत्र होते हैं, तो मानव में छियालीस गुणसूत्र या कह सकते हैं तेईस जोड़ी गुणसूत्र होते हैं। तो आज की हमारी क्लास सेल से संबंधित इतना था। I hope कि आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा। इसको अच्छे से देख लीजिएगा और इसमें पॉइंट इसको नोट आउट कर लीजिएगा। बाकी अगला टॉपिक हम नेक्स्ट डे डिस्कस करेंगे। आज इतना ही, धन्यवाद।